एलो बच्चों कैसे हो आज हम करेंगे वर्क्षीट नमबर 65 कक्षा केजी दिनाख साथ चार तो हजार पाइस फिध्यारदी का नाम आपको अपने अलाम लिख रहा है शेक्षक शिक्षी का की जिगा महापको अपने सरया माडम का नाम लिखना है नमस्ति बच्चों हम आशा क गिनकर सही संख्या पर गोला लगाई यह तो देखिए पहला क्या है बॉक्स बने हुए एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला तो हमने सोला पर सरकल किया अब देखिए इसे गिनते हैं एक तो तीन चार पाँच छे साथ नो दस ग्यारा बारा कितना है यह बारा तो हमने बारा पर सरकल किया है अब यह हाट देखिए हाट कितने हैं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननिस बीस तो हमने बीस पर सरकल किया है अब यह बाल्स देखिए एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सूला, सत्रा, अठारा, तो हमने अठारा पे सरकल किया है, चली दूसरा देखते हैं, चली नीचे दिये गए, खाली स्थान में सही संक्या लिखकर गिंदी को पू 15, 19 हमने लिखा हुआ है, और 19 लिखा है हमने और 20 लिखा हुआ है, ठीकstart है, ऑर 15 देखे, 15 हमने लिखा है, और 16 लिखा हुआ है, 17 लिखा हुआ है, 14 के बराबर में जगह हा ली थी, तो 14 से पहले क्या था है? तो हमने 13 लिखते हैं 14 और 15 लिखा हुआ है 18 और 19 19 के बाद किया था 20 तो हमने यह भी लिखा हुआ है ठीक है चलिए तीसरा देखते हैं अब हर गुपारे के चितर में खाली संग्या बराबर उनसे उसमें छोटी बिंदी चिपकाई है देखे एक गोला है 15 लिखा है दूसरे दूसरे बलून में 17 लिखा है तीसरे बलून में 12 लिखा है और चौथे बलून में 11 लिखा है अब आपको क्या करना है एक स्केच लेना या स्केच पैन जो होते हैं वो लेना या पैंसिल लिए उस पर 15 जो पहला गोला है 15 लिखा हुआ है तो पंद्रा बिंदिया लगा दे पिंदी लगा लीजिए का लेकिन चिपकानी है आपको चलिए आगे देखते हैं चौथा देखते हैं आईए अब नीचे दीगई रेलगाडी में ग्यारा से बीस तक की गिंती को लिखकर पूरा कीजी देखो ग्यारा लिखा हुआ है हमने बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत अथारा उन्निस पीस यह लिखके हमने रेलगाडी पूरी कर दी चलिए आगे देखते हैं शिक्षक शिक्षिका के लिए अनुदेश बच्चों के साथ कर्टी विदियों के बारे में आविशक्ता अनुसार बात करें नोट माता-पिता कार्य करने में बच्चों की साहित अ अभी वावा को के लिए सुझाव 11 से 20 की पहचान बढ़ाने के लिए घर में मौजुद विविन वस्तु को गिनने के लिए बच्चों को कहा जा सकता है जैसे ग्लास के टूरी चमच खिलो ने अधिया देखो बेटा आपके घर में ग्लास वगरत होंगी आप ग्लास गिन कर देखो जब भी आप बाहर जाओ तो बाहर से जब भी अंदर आ रहे हो तो आपको अपने हाथ साबन रुपानी से दूने ठीक है और बाहर जाते वक्त मास लगाना और सैनेटाइजर अपने साथ रखना थोड़ी सी दूरी बनाए रखने है और बाहर किसी चीज को छूना न पाए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सस्क्राइब करने ना पूले